Hello students, my name is Nikhil Saini and welcome to our YouTube channel The Unfiltered Education. Last video lecture में हमने अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ा था। अब इस video lecture के अंदर हम पढ़ेंगे Advocate General of State के बारे में। अगर आपने वो video lecture नहीं देखा है तो पहले जाइए और उसे देखिए। क्यों कह रहा हूं मैं ऐसा? क्योंकि वो जो है उसी का रेप्लिका है Advocate General of State. वो यूनियन के लिए काम करते हैं अटॉर्नी जनरल, और Advocate General जो है वो स्टेट के लिए काम करते हैं। Advocate General of State is mentioned under Article 165 of the Indian Constitution. अब आइए जानते हैं इनके Qualification और Appointment के बारे में। वहां हमने ये चीज देखी थी कि उन्हें Qualification चाहिए सुप्रीम कोर्ट जज जैसी, यहां पे चाहिए होगी हाई कोर्ट जज जैसी। अब क्या होती है हाई कोर्ट जज की Qualification? तो देखिए, या तो उन्होंने 10 साल तक कोई भी जुडिशियल ऑफिस होल्ड किया हो in the territory of India, और else they are having experience of 10 years as a advocate in high court. 10 साल तक उन्होंने हाई कोर्ट में एज अ एडवोकेट प्रैक्टिस की। उन्हें अपॉइंट कौन करेगा? तो गवर्नर अपॉइंट करेंगे on the aid and advice of CM and council of minister. Term, उनकी रेन्यूमरेशन, उनकी सैलरी, उनकी ऑफिस की कंडीशन, ये सारी फिक्स नहीं की गई है। क्यों नहीं फिक्स की गई है? तो इसको भी हमने डिस्कस किया था किसके अंदर? अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के अंदर। तो जाइए और वो video lecture देख लीजिए। एक चीज हमेशा ध्यान दीजिएगा, मैं जब रेप्लिका बोल रहा हूं तो उसका मतलब ये नहीं है कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के नीचे काम करते हैं Advocate General of India, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो इस कंफ्यूजन के अंदर मत जाइएगा। अब आइए जानते हैं इनके फंक्शंस के बारे में। तो क्या-क्या फंक्शंस हैं इनका? सबसे पहला, लीगल एडवाइस देना गवर्नमेंट ऑफ स्टेट को। कैसी लीगल एडवाइस? बहुत सारी लॉज, बहुत सारे पॉलिसीज आते हैं तो उनको पहले ही चेक कर लेती है गवर्नमेंट कि कहीं इसमें कोई लीगल डिफेक्ट तो नहीं है, उसमें मदद करते हैं इनकी advocate general of the state. ठीक है, उसके बाद में कोई भी लीगल एडवाइस जो गवर्नर को लगता है उनसे लेनी चाहिए, उनको रेफर की गई है, उस पर वो लीगल एडवाइस देंगे। तीसरी, ऐसी कोई भी उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है बाय कॉन्स्टिट्यूशन और बाय एनी अदर लॉ, वो भी उन्हें फुलफिल करनी पड़ेगी। अब इतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज के सामने उनको कुछ जो प्रिविलेजेस भी मिलती हैं। अब आइए प्रिविलेजेस और राइट्स के बारे में डिस्कस करते हैं। वो स्टेट के किसी भी कोर्ट के अंदर जा सकते हैं, उन्हें कोई मना नहीं कर सकता। पहली प्रिविलेज तो ये। दूसरी, उनके पास बोलने का अधिकार होगा लेजिस्लेचर में। अगर दो हाउसेज हैं तो दोनों हाउसेज में बोल सकते हैं, अगर सिंगल हाउस है तो वहां जाके बोल ही सकते हैं। तीसरी, उनके पास सारी प्रिविलेजेस होंगी जो एमएलए को मिली हुई हैं। तो ये सारी चीजें आप ध्यान दीजिएगा और इन्हें नोट कर लीजिए। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीजें डिस्कस कर लेते हैं हमारे Subject के बारे में, हमारे Indian Polity के बारे में। तो आपने लास्ट दो video lecture में ये नोटिस किया होगा कि Qualification like that of supreme court जज, Qualification like that of high court जज, Privileges like that of MP, privileges like that of MLA. तो ये बहुत जगह रेफरेंस दी जाती है। तो इस समय पे आपको ये बारीकी से ध्यान होना चाहिए कि क्या प्रिविलेजेस है एमएलए की, क्या प्रिविलेजेस है एमपी की, बहुत जगह रेफरेंस दिया जाता है। इसके अलावा ऐसा भी लिखा जाता है removal like that of supreme court जज। अब वो कैसे होता है रिमूवल? जब तक आपको सुप्रीम कोर्ट जज के रिमूवल के बारे में मालूम नहीं होगा, आपको उस पर्टिकुलर इंसिडेंट के बारे में भी मालूम नहीं होगा। अब अगर यहाँ पे आपको हाई कोर्ट जज के Qualification नहीं मालूम होते तो आपको ये भी नहीं मालूम होता कि Advocate General of State की क्या Qualification है। तो Indian Polity में बहुत जगह ऐसी रेफरेंसेस दी गई हैं। तो जब भी ऐसी रेफरेंस आए, रिकॉल करें, उस चैप्टर को खोलें और देखें कि एक्चुअली में क्या है Qualification, सिर्फ पढ़ के आगे ना निकल जाए, क्योंकि पढ़ते वक्त हमें ऐसा लगता है कि चलो ये तो आसान है, हम समझ लेंगे, आगे देख लेंगे, बट ऐसा नहीं होता। बहुत बार कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है उस चीज़ में। तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। दूसरी चीज़, जब भी आप Indian Polity पढ़ें तो फ्लो चार्ट्स का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करें, एक्सटेंसिव यूज़ करें। क्यों बोल रहा हूं मैं ऐसा? मैंने बहुत बार देखा है स्टूडेंट्स को कि वो बिल्स के रिलेटेड भी नोट्स बनाते हैं, एक्सटेंसिव नोट्स बनाते हैं तीन तीन चार चार पेजेस में। उसकी ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं। इसको एज ए प्रोसेस लीजिए, इमेजिन कीजिए। इमेजिन कैसे करने के लिए मैं बोल रहा हूँ कि फॉर एग्जाम्पल अगर हम ऑर्डिनरी बिल पढ़ रहे हैं या मनी बिल पढ़ रहे हैं, तो आप ऐसा अज्यूम करिए ना कि आप प्रेजेंट कर रहे हैं उसको पार्लियामेंट के अंदर, आप लेके जा रहे हैं, तो आपके दिमाग में एक प्रोसेस बनेगी कि मुझे कौन-कौन सी प्रोसेस के थ्रू जाना है, तो उसे फ्लो चार्ट में आप अंकित कीजिए, फ्लो चार्ट के थ्रू उसे समझने की कोशिश कीजिए। बहुत जगह काम आ सकता है, जैसे फॉर्मेशन ऑफ स्टेट्स के वहां काम आ सकता है, money bill, finance bill, ordinary bill, bills में ये काम आ सकता है। उसके बाद impeachment of president, removal of supreme court जज, ऐसी सारी चीजें आप फ्लो चार्ट के अंदर ही समझ जाएंगे और वहां बेटर अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी। आप बीच में कोई भी स्टेप जो है मिस नहीं करेंगे और इमेजिनेशन करते रहिएगा, ऐसा सोच के चलिएगा, अपने दिमाग में एक इमेज बनाइएगा कि आप खुद पार्लियामेंट में हैं, अगला स्टेप क्या होगा, आपको क्या करना है। तीसरी चीज जो मैं यहाँ डिस्कस करना चाहता हूं इस video lecture के अंदर, वो है trigger factor के बारे में। तो trigger factor का हमेशा ध्यान दीजिएगा। हम ऐसा बोलते हैं कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जो क्वेश्चंस होते हैं वो अनप्रिडिक्टेबल होते हैं, हमें मालूम नहीं होता कहाँ से आ जाते हैं, पर ऐसा नहीं है, उनका एक trigger factor होता है। अब trigger factor क्या है वो समझिए। जैसे कि नेशनल जुडिशियल Appointment कमीशन बना था 2014 के अंदर, जिसको later on null and void कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि ये जो, अ, सेपरेशन है एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी की उसको वायलेट कर रहा है। बट मैं अभी क्यों उस चीज को डिस्कस कर रहा हूं, तो अभी ये वापस बात उठी है कि मोदी गवर्नमेंट जो है वो उसे वापस लाएगी with some changes here and there. तो ये हो गया एक trigger factor. आपसे पूछा जा सकता है कि क्यों उसे नल एंड वॉइड किया गया था।
तो जब भी आप कोई करंट अफेयर्स पढ़ें उसको स्टैटिक से मैच करके देखें, क्या वहां पे कोई कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस बन रहा है, क्या वहां पे कोई दिक्कत हो रही है, क्या कोई इंटरप्रिटेशन में दिक्कत आ रही है, तो बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा आपके लिए क्वेश्चन प्रिडिक्ट करना। और उस चीज़ से आप ये चीज़ समझ सकते हैं कि कौन से क्वेश्चंस के आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। हंड्रेड परसेंट तो हम उस चीज़ को जज नहीं कर सकते, बट प्रोबेबिलिटी समझ सकते हैं। So this was all about today's lecture. I hope you like this video lecture. और जो भी टिप्स हैं उसे ध्यान दीजिएगा, उसे इंप्लीमेंट करिएगा। होपफुली आपको बहुत ज़्यादा मदद होगी उससे। Thank you very much.